नया कुनबा बना लिया है जिसका नाम है I N D I A. गजब का नाम है I N D I A. एक कुनबा बना लिया है। शायद आज बैठक भी हो रही है। नाव मोठे और नाव मोठे लक्षण खोटे, नाम बड़े और दर्शन छोटे, ही एकमात्र सहारा बचा है। अब I N D I A India नाम लेकर अप, अपनी वैतरणी को पार करना चाहते हैं। बहनों भाइयों, नाम लेकर वैतरणी पार नहीं की जा सकती। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि 2014 में जब हम सरकार में आए थे तो भारत उस समय वर्ल्ड की टॉप 10 इकॉनमीज में था। यानी जिस समय हमारी सरकार 2014 में मोदी जी के नेतृत्व में बनी थी तो हम दुनिया में बड़ी-बड़ी अर्थ, अर्थव्यवस्थाएं यानी धन दौलत के मामले में हम दुनिया में 10वें स्थान पर खड़े थे। आपको जानकर यह खुशी हुई होगी, आज हमारा और भारत, आपका भारत दुनिया के टॉप 5 कंट्रीज में आकर खड़ा हो गया है। मेरे बहनों भाइयों, दुनिया के 5 बड़े देशों में आकर खड़ा हो गया है। और हमारे प्रधानमंत्री ने विश्वास व्यक्त किया है और वह दिन दूर नहीं है कि आने वाले 3 वर्षों के अंदर मेरे बहनों भाइयों, आप देखना धन दौलत के मामले में, अर्थव्यवस्था के आकार के मामले में, इकोनॉमी की साइज के मामले में हमारा यह आपका और हमारा यह भारत दुनिया की टॉप 3 कंट्रीज में आकर खड़ा हो जाएगा। और जिस तरीके से और, और जिस तरीके से हमारी सरकार मोदी जी के नेतृत्व में अपने कदम आगे बढ़ा रही है, बहनों भाइयों, सुनकर जाना, यह देश, देश का रक्षा मंत्री बोलकर जा रहा है। मेरे बहनों भाइयों, 2047 आते आते हो सकता है, इस संभावना को नकारा नहीं जा सकता कि सारी दुनिया में धन दौलत के मामले में, अर्थव्यवस्था के आकार के मामले में सबसे बड़ा कोई देश होगा तो हमारा और आपका देश ये भारत होगा। मेरे बहनों भाइयों, इससे बड़े गौरव की बात हम सबके लिए क्या हो सकती है। और मेरा यह विश्वास है, पूरे महाराष्ट्र को यह संदेश देना चाहता हूं कि मेरे बहनों भाइयों, भारत को एक विकसित भारत बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने यदि कोई राज्य जा रहा है तो उस राज्य का नाम है महाराष्ट्र, जिसका नेतृत्व कर रहे हैं हमारे यहां पर यशस्वी लोकप्रिय मुख्यमंत्री श्री एकनाथ जी शिंदे, जिनके साथ हमारे देवेंद्र फडणवीस जी उप मुख्यमंत्री और अभी अभी हमारे साथ जो आए हैं वह अजीत पवार जी। यह सब सारे लोग नेतृत्व करके महाराष्ट्र के योगदान को बढ़ाने का काम कर रहे हैं। यह कोई छोटी हमारी उपलब्धि नहीं है। साथियों, सहकारिता के अतिरिक्त मैं श्री विठ्ठलराव विखे पाटील जी के अन्य क्षेत्रों में योगदान के संबंध में भी मैं आपसे कुछ चर्चा करना चाहूंगा।
श्री पाटिल जी ने न सिर्फ सहकारिता के क्षेत्र में बल्कि शिक्षा और चिकित्सा के क्षेत्र में भी जो ग्रास रूट लेवल पर जाकर, यानी जमीन पर जाकर जो उन्होंने काम किया है, उसको किसी भी सूरत में यह देश भूल नहीं सकता है। निरक्षरता को समाप्त करने में भी जो उन्होंने भूमिका निभाई है, ग्रामीण जनता को शिक्षा के प्रति उनके अंदर जागरूकता पैदा करने में हमारे पद्मश्री विठ्ठलराव विखे पाटिल जी ने जो भूमिका निभाई है, उसे महाराष्ट्र होता भारत कभी भूल नहीं सकता है। बहनों भाइयों, हमारी सरकार की सोच है कि हमारे गांव के बच्चे पीछे न रह जाएं, और यह सोच मैं समझता हूं कि यह हमारे विठ्ठलराव विखे पाटिल जी की भी रही होगी। इसीलिए उन्होंने मॉडर्न एजुकेशन, आधुनिक शिक्षा पर आधारित स्कूल की भी शुरुआत करने का काम किया था। यह मुझे जानकारी दी गई है। लड़कियों की भी पढ़ाई लिखाई होनी चाहिए, इस पर भी उनका आग्रह था हमारे पद्मश्री विठ्ठलराव विखे पाटिल जी का। अब उनकी कितनी चीजों की मैं चर्चा करूं, और मैं समझता हूं कि उसी सोच के आधार पर हमारी सरकार ने भी नई शिक्षा नीति बनाई है, न्यू एजुकेशन पॉलिसी तैयार की है। और हम सब केवल अंग्रेजी पर बल नहीं दे रहे हैं, बहुत हो गया अंग्रेजी, बहुत हो गया अंग्रेजी। बहनों भाइयों, भारत की धरती पर भारतीयों के द्वारा बोली जाने वाली और भारत की धरती पर पैदा हुई भाषा को ही प्रभावी तरीके से लागू करने पर हम बल दे रहे हैं। आप कहीं जाइए, आप अपनी भाषा में बोल सकते हैं। हमारे प्रधानमंत्री दुनिया के किसी भी देश में जाते हैं, अपनी ही भाषा बोलते हैं। बहनों भाइयों, हिंदी। आप जाइए महाराष्ट्र मराठी बोलिए, जिसको समझना होगा वह उसका अंग्रेजी में अनुवाद करे अथवा जिस भाषा में अनुवाद करना हो। हमें अपनी भाषा पर भी गर्व है, अपनी मातृभाषा पर और अपनी मातृभूमि पर गर्व है, अपनी मां पर गर्व है। ऐसे ही हैं हम सब भारतवासी। बहनों भाइयों, इसीलिए मैं कहता हूं कि मैं विठ्ठलराव जी पाटिल के योगदान को किसी सूरत में भुलाया नहीं जा सकता। साथियों, जब भी मुझे साहित्यकारों और कलाकारों से मिलने का अवसर मिलता है तो सचमुच मुझ जैसे सामान्य व्यक्ति को बेहद खुशी होती है, क्योंकि मैं जानता हूं कि आजादी के आंदोलन में भी साहित्यकारों और लेखकों ने बहुत ही प्रभावी भूमिका निभाई थी। इसे मैं कभी भूल नहीं सकता। आप सबने अपने आसपास बहुत सारे सो कॉल्ड लीडर्स को भी देखा होगा, जो कि जिनके पास थोड़ा पैसा हो गया, जो ठीक तरीके से काम कर रहे हैं, जो समाज की सेवा में प्रभावी भूमिका निभाते हैं, उनके खिलाफ भी वह आंदोलन खड़ा करने का काम करते हैं। और एक समय तो एक ऐसी पार्टी थी जो कहती थी हमारी मांगे पूरी हों चाहे जो मजबूरी हो। बहनों भाइयों, यह देश में नहीं चलेगा कि हमारी मांगे पूरी हों चाहे जो मजबूरी हो। हम तो कहते हैं, हमारा नारा होना चाहिए, हम देश के हित में करेंगे काम, और लेंगे उसका उचित दाम, यह हमारा नारा होना चाहिए और यही हमारी सकारात्मक सोच है। मैं समझता हूं इसी सोच के आधार पर हमारे पद्मश्री विठ्ठलराव पाटिल जी ने किसानों के बीच, मजदूरों के बीच, आदिवासियों के बीच अपनी भूमिका का निर्वाह किया है। और मेरे बहनों भाइयों, हम सरकार में आने के बाद से ही श्रमिक और उद्यमियों दोनों के हितों को राष्ट्र के साथ जोड़कर उनके विकास के लिए हम काम, काम कर रहे हैं। हमने अपने किसान व आदिवासी भाइयों को न सिर्फ विकास के माध्यम से बाकी देश से जोड़ा है, बल्कि उनके जल, जंगल व जमीन की भी हमारी सरकार उसकी रक्षा कर रही है। हमारे इन प्रयासों से देश में रोजगार तो बढ़े ही हैं, देश की आर्थिक हालत तो मजबूत हुई है, साथ ही साथ देश की अर्थव्यवस्था यदि 10 देशों में से जंप लगाकर दी पांचवें स्थान पर आ गई है तो इसी कारण आ गई है। तीसरे स्थान पर जो पहुंचने वाली है सारी दुनिया में हमारे देश की अर्थव्यवस्था, तो इसी कारण पहुंचने वाली है। और मेरे बहनों भाइयों, शायद आप लोगों को इस बात की भी जानकारी होगी, हमारा भारत अब ऐसा वैसा भारत नहीं है। पहले भारत के नेता जाते थे दुनिया में, अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर कुछ बोलते थे, दुनिया के सामने कुछ बोलते थे, तो दुनिया गंभीरतापूर्वक हमारी बातों को नहीं सुनती थी। कहती थी भारत है, कमजोर देश है, इसकी बात सुन के क्या करेंगे। लेकिन आज आपको जानकर खुशी होगी कि भारत का कद दुनिया में इतना बढ़ा है कि आज अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर भारत कुछ बोलता है तो दुनिया कान खोलकर सुनती है कि भारत बोल क्या रहा है। यह भारत की हैसियत, यह भारत का कद, यह दुनिया में मेरे बहनों भाइयों बढ़ा है। यदि रूस और यूक्रेन के बीच युद्ध चल रहा है, एक साल से ज्यादा का समय हो गया रूस और यूक्रेन के बीच युद्ध चल रहा है, हमारे वहां पर हजारों की संख्या में नौजवान छात्र जो पढ़ाई लिखाई करने गए थे, अपनी प्रतिभा को निखारने और संवारने गए थे, उनके माता पिता जो भारत में थे वह कहते थे मोदी जी चाहे जो कुछ भी हो जाए, यूक्रेन में लगातार मिसाइल चल रही है, बम गिर रहे हैं, गोले चल रहे हैं, हमारे बच्चे को निकालो यूक्रेन से। शायद दुनिया का कोई व्यक्ति हिम्मत नहीं कर सकता है। देखिए हमारे प्रधानमंत्री का करिश्मा, हमारे प्रधानमंत्री ने टेलीफोन उठाया, यूक्रेन के राष्ट्रपति मिस्टर जेलेंस्की से बात की और रूस के राष्ट्रपति मिस्टर पुतिन से बात की। साढ़े चार घंटे के लिए युद्ध रुक गया और हमारे तेईस हजार से अधिक छात्र भारत की धरती पर आ गए। यह है, यह है भारत। लेकिन हमारे विरोधियों को यह राशि नहीं आता। अब उन्होंने एक नया कुनबा बना लिया है जिसका नाम है INDIA। गजब का नाम है INDIA। एक कुनबा बना लिया है। शायद आज बैठक भी हो रही है, क्यों शिंदे जी, आज बैठक भी हो रही है।
क्या बात है। पर जैसा कि आप जानते हैं, नाव मोटे और नाव मोटे लक्षण खोटे, नाम बड़े और दर्शन छोटे। यह ऐसे लोग हैं जिनका बस नाम ही एकमात्र सहारा बचा है। अब I N D I A India नाम लेकर अप, अपनी वैतरणी को पार करना चाहते हैं। बहनों भाइयों, नाम लेकर वैतरणी पार नहीं की जा सकती, नाम लेकर किसी भंवर को पार नहीं किया जा सकता। कर्म चाहिए। जनता का समर्थन यदि प्राप्त हो रहा है हमको, तो मोदी जी के नेतृत्व में हमारी सरकार ने जो कुछ भी किया है, सारी दुनिया में जो हमारी साख बनी है, विश्वसनीयता बनी है, जो हम बोलते हैं तो सारी दुनिया सुनती है। भारत को अब कोई कमजोर भारत नहीं मानता है। और मैं कहना चाहता हूं मेरे बहनों भाइयों, ये चाहे जो कुछ भी बोलें, विश्वास दिलाकर आपको जाना चाहता हूं, हमारा भारत अब कमजोर भारत नहीं रहा है, हमारा भारत दुनिया का ताकतवर देश बन चुका है। ऐसा नहीं है कि कोई आंख दिखाकर निकल जाए, ऐसा नहीं हो सकता है। वैसे हम लोग शांति के पुजारी हैं, वसुधैव कुटुंबकम का संदेश सारे विश्व को देने वाले हम लोग हैं। हमारे देश के ऋषियों और मनीषियों ने कहा कि हम भारत की सीमा में रहने वाले लोगों को ही अपने परिवार का सदस्य नहीं मानते हैं, बल्कि पूरे विश्व की धरा पर रहने वाले लोगों को अपने परिवार का सदस्य मानते हुए हम ये कहते हैं कि पूरे धरती पर रहने वाले लोग एक ही परिवार के सदस्य हैं। और हमारे देश के ऋषियों और मनीषियों ने संदेश दिया, वसुधैव कुटुंबकम, the whole world is a family. ये हम लोगों ने संदेश दिया। और मेरे बहनों भाइयों, मैं यहां देख रहा हूं कि जो कला और साहित्य का संरक्षण यहां किया जा रहा है, उससे मुझे बेहद खुशी है। और मैं समझता हूं कि बहनों भाइयों, कला और साहित्य का भी जो अपने भी कितना बड़ा महत्व है कि यह समाज को जोड़ने वाली एक बहुत प्रभावी भूमिका यह कला साहित्य भी निभाते हैं। और इस एकता का संदेश जो विठ्ठलराव भाई जी, श्रीमान पद्मश्री विठ्ठलराव विखे पाटील जी ने हमको दिया है, मैं समझता हूं कि उसी भाव, उसी एकता के संदेश को, जो सहकारिता में एकता का संदेश उन्होंने दिया था, साहित्य और कला के माध्यम से भी हम उसी एकता के संदेश को हम आगे बढ़ाने का काम कर रहे हैं। मैं अपने समक्ष बैठे साहित्यकारों, कलाकारों व लोक कलाकारों से भी यह कहना चाहूँगा कि आप सभी समाज के दर्पण हैं और आपका भी यह दायित्व है कि आप समाज में चल रही कुरीतियों, बुराइयों पर अपनी कला व साहित्य के माध्यम से तीखा प्रहार करें तथा लोगों में यह जागरूकता फैलाने की भी आप कोशिश करें, जिससे लोग तमाम सामाजिक बुराइयों से या कुरीतियों से यह बाहर निकल सकें। कोई रचनाकार या कलाकार मेरे बहनों भाइयों साधारण मानव भर ही नहीं होता है। समाज और राष्ट्र का भविष्य अपनी कृतियों से, अपनी कलाओं से, अपनी वाणी से वह उसे दिशा देने का काम करता है। गोपाल दास नीरज एक बहुत बड़े कवि हुआ करते थे। उन्होंने कहा है, आत्मा, आत्मा के सौंदर्य का शब्द रूप है काव्य। आत्मा के सौंदर्य का शब्द रूप है काव्य। और मानव होना भाग्य है तो कवि होना, साहित्यकार होना सौभाग्य है। और बहनों भाइयों, मंच पर हमारे जो साहित्यकार बैठे हैं, यह मैं समझता हूं कि उनके जीवन का यह सौभाग्य है उन्हें इस रूप में इस समाज की और इस देश की सेवा करने का अवसर प्राप्त हुआ है। इसलिए मैं यहाँ बैठे साहित्यकारों और कलाकारों से भी ये कहना चाहता हूँ कि आपका काम मानव को मानव बनाने का है, आपका काम मानव को मानव बनाने का है, और यह जिम्मेदारी बहुत बड़ी है। लेकिन मुझे पूरा विश्वास है कि आप सभी इस जिम्मेदारी को गंभीरता से निभाएंगे। मेरे बहनों भाइयों, भारत इस समय तीव्र परिवर्तन के दौर से गुजर रहा है, तेजी से परिवर्तन की दौर से गुजर रहा है, और आने वाले कुछ वर्ष न सिर्फ एक विकसित भारत की नींव रखने जा रहे हैं, बल्कि आगामी कई वर्षों तक जो भी हम इस समय करेंगे, जो भी फैसला करेंगे, वह भारत के विकास को यह प्रभाव प्रभावी करेगा, प्रभावित करेगा। इसलिए मैं इस मंच के माध्यम से आप सभी से यह भी आह्वान करना चाहता हूं कि आप चाहे किसी भी वर्ग से संबंधित हों, चाहे आप समृद्ध वर्ग से आते हों, पूंजी वर्ग, पूंजीपति वर्ग से आते हों, या आप कला और साहित्य के वर्ग क्षेत्र से आते हों, आप सभी अपना शत प्रतिशत देते हुए मिलकर भारत को विकसित भारत बनाएं, भारत को एक सशक्त भारत बनाएं, भारत को एक प्रभावी भारत बनाएं। यही हमारा आप सभी लोगों से आग्रह है। आज के अवसर पर मैं पुनः आप सभी को अपनी हार्दिक शुभकामनाएं देते हुए एक बात और मैं कहना चाहता हूं। मैं जब प्लेन से आ रहा था तो आपके सांसद ये डॉक्टर सुजय राधाकृष्ण विखे पाटिल, आज मेरी तबीयत भी कुछ नासाज थी, लेकिन उन्होंने कहा साहब एक बात मैं आपसे करना चाहता हूं। मैंने कहा कोई गंभीर बात होगी? तो उन्होंने के के फायरिंग रेंज की बात उन्होंने मुझसे की है। मैंने उनसे कहा है, हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी भी एकनाथ जी शिंदे भी बैठे हैं, इन्होंने भी मुझसे चर्चा की, डॉक्टर राधाकृष्ण विखे पाटिल जी ने भी मुझसे चर्चा की, जितने विधायक मिले सबने मुझसे उसके बाद चर्चा की। मैंने उन्हें आमंत्रित किया है, क्या है समस्या इसको मैं पूरी तरह से समझ नहीं पाया हूं अभी तक, लेकिन इतना मैं जरूर कहना चाहूंगा कि हम लोगों के लिए किसानों का हित, जनता का हित सर्वोपरि है, और हमारी सेना भी, मेरी सेना भी आप सबके हितों का ध्यान रखती है। देश की सुरक्षा के लिए, देशवासियों की सुरक्षा के लिए वो अपना जीवन अर्पित उन्होंने किया है। जरूरत पड़ती है तो सीमाओं पर शहादत भी देते हैं। मैं उन सब लोगों के साथ एक बार बैठकर हम लोग यह कोशिश करेंगे, समस्या की गहराई में जाने का प्रयत्न करेंगे, ताकि यह कोशिश हो कि कोई ना कोई समाधान इसका निकल जाए, ताकि हमारे किस-, किसानों और शेतकरी बहनों भाइयों को कोई क्षति न पहुंचने पाए, उनका कोई नुकसान न होने पाए। ये हमारी यह कोशिश होगी। इन्हीं शब्दों के साथ इतनी बड़ी संख्या में आप सब यहाँ पर उपस्थित हुए, इसके लिए मैं अपनी तरफ से आपको धन्यवाद देते हुए और पुनः पद्मश्री स्वर्गीय विठ्ठलराव विखे पाटील जी की स्मृति को नमन करते हुए और साहित्यकारों के प्रति हृदय से सम्मान की अभिव्यक्ति करते हुए अपना निवेदन समाप्त करता हूं।